नमस्कार दोस्तों, अगर इनके जैसा आप भी दोस्तों बहुत सारे पैसे बर्बाद नहीं कर सकते हैं तो आप वीडियो पे बने रहिए। तो आप देख सकते हैं septic tank बनवाना वैसे ही एक बहुत ही खर्चीला प्रोसेस होता है और उसको दोस्तों बनाने के बाद तोड़ना पड़े, समझ सकते हैं दोस्तों कितना ज़्यादा एनर्जी, समय और पैसे की बर्बादी होती है, ठीक है। प्रॉपर दोस्तों आपको देख सकते हैं इस तरीके से जो है वो septic tank का निर्माण हो गया था। निर्माण में किसी प्रकार का कोई कसर ना रह जाए दोस्तों। देख सकते हैं कॉलम का भी यहाँ पे जो है वो उपयोग किया गया है septic tank में, जो आमतौर पे लोग नहीं करते हैं। अब गलती क्या हुआ है और किस लिए दोस्तों इसको तोड़ना पड़ रहा है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को एक लाइक they करके बने रहिए वीडियो पे दोस्तों। और वीडियो जब पूरी हो जाएगी अपने उन लोगों तक दोस्तों जरूर से शेयर कीजिएगा जिनका आप भला चाहते हैं या फिर जिनका घर बन रहा है या फिर बनने वाला है, प्लानिंग चल रही है, उन लोगों तक दोस्तों septic tank से जुड़ी हुई जानकारी जरूर से पहुंचाइए, क्योंकि हर घर में septic tank तो बनता ही है। दोस्तों आप देख सकते हैं जो ज़मीन का लेवल है ना, यहाँ से देखेंगे दोस्तों लगभग तीन फीट यहाँ तक दोस्तों उठाने के बाद में, ठीक है, क्योंकि बगल वाला जो ज़मीन है बहुत ज़्यादा गड्ढे में है, ठीक है। आउटलेट यहाँ पे आराम से आप अगर दे भी सकते हैं, फिर भी दोस्तों ये septic tank जो है वो सक्सेस नहीं था। टैंक में क्या दिक्कत है दोस्तों पूरी तरीके से जानिए, वीडियो पे बने रहिए। जो पॉइंट्स बता रहा हूँ दोस्तों बहुत ही ध्यानपूर्वक सुनिएगा। ये septic tank जो है वो इस वाले घर के लिए बनाया जा रहा था, ठीक है। ये जो घर है ना, इसके जितने भी टॉयलेट वगैरह का आउटलेट थे सभी ये septic tank में आने हैं, ठीक है। अब इसका जो ऊंचाई है दोस्तों आप देख सकते हैं बाउंड्री के लेवल का हो गया है। इसका हाइट ही दोस्तों जो इसका मेरिट हो रहा था वही दोस्तों अब इसके डिमेरिट के तौर पे काम कर रहा है और यही दोस्तों इसकी कमी हो गई है। क्योंकि दोस्तों मान लीजिए अगर ये septic tank इतना ऊपर अगर दोस्तों जो है वो ढलवा दिया जाए, देख सकते हैं इस कॉर्नर पे कॉलम है, अगला कॉलम पे कॉर्नर कॉलम है, यहाँ भी कॉलम है, कॉलम है, ठीक है, कॉलम है, कॉलम है। दोस्तों लाखों रुपए की अगर बर्बादी कहूँ तो ये गलत नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों एक ही septic tank में पूरे छः दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पे कॉलम बनाया गया था और कॉलम यहाँ तक ढालने के बाद में दोस्तों आप देखेंगे कि इसको अब तोड़ना पड़ रहा है। ये देख सकते हैं दोस्तों ढलाई के बाद कॉलम को तोड़ा गया है और इस वाले कॉलम को भी, ठीक उस वाले कॉलम को भी और ब्रिकवर्क जितना भी किया गया दोस्तों इसके ऊपर में सबको दोस्तों तोड़ना पड़ेगा। कि septic tank का बेसिक्स क्या कहता है दोस्तों, जो भी घर का वेस्टेज है वो septic tank में आएगा और पानी को दोस्तों इस तरीके से बहने के लिए स्लोप चाहिए। मान लीजिए इस जगह से दोस्तों यहाँ तक आपको स्लोप देने हैं, मान लीजिए इसकी दूरी जो है वो एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता रहा हूँ कि 10 फीट है, ठीक है। आपको स्लोप किस तरीके से डिसाइड करना है, ये जो पाइप है मान लीजिए तो ये इधर रख देंगे, ये ऊंचा रहेगा तो बिल्कुल भी पानी नहीं जा पाएगा, सीधा रखेंगे फिर भी दोस्तों पानी और सॉलिड वेस्ट नहीं जा पाएगा। इस तरीके से हल्का सा टेपर इस तरीके से स्लोप देंगे तो यहाँ पानी गिराएंगे दोस्तों, आराम से ये जो है वो यहाँ तक septic tank तक आ जाएगा। एक हम रूल दे रहा हूँ दोस्तों, 10 फीट की मान लीजिए दूरी है तो आपको क्या करना है, पहले इसको फीट में नाप लीजिए। जितना फीट दोस्तों इसकी दूरी आ रही है ना उतना एक इंच को चार हिस्से में दोस्तों जब डिवाइड करेंगे, मतलब कि चार फीट की अगर दूरी आ रही है तो चार फीट की दूरी पे दोस्तों एक इंच का आपको स्लोप देना है। इस तरीके से दोस्तों स्लोप डिसाइड होता है। बहुत से लोग हाफ इंच से भी ज़्यादा देते हैं, लेकिन उनके साथ दिक्कत क्या आता है दोस्तों कि पानी तो बिल्कुल जो है वो स्लाइड कर जाता है, लेकिन जो सॉलिड वेस्ट है वो स्लाइड नहीं कर पाता है, ब्लॉकेज की समस्या आती है। खैर ये तो अलग टॉपिक हो गया। फिलहाल दोस्तों इसको इसलिए तोड़ना पड़ रहा है क्योंकि अगर मान लीजिए यहाँ पे अगर फर्श बनाया जाएगा दोस्तों, तो जब भी दोस्तों जो septic tank रहेगा ना, वो घर के जो प्लिंथ बीम है, जो घर का फर्श है दोस्तों, उससे हमेशा नीचे में रहेगा। तभी तो दोस्तों इस तरीके से स्लोप देते हुए दोस्तों आप इस तरीके से आउटलेट को जो है वो septic tank में डालेंगे। लेकिन यहाँ उल्टा हो गया था दोस्तों, septic tank ऊंचा हो गया था और हमारा घर नीचा पड़ने लगा था दोस्तों। इसीलिए ये गलती मिस्त्री ने अगर दोस्तों बनाने से पहले सोच लिया होता तो ये चीज़ें, ये नुकसान जो हो रहा है वो आज नहीं होता। इसलिए दोस्तों एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा मायने रखता है सिविल वर्क में, कंस्ट्रक्शन वर्क में। कभी भी दोस्तों septic tank banwaye तो इसकी जो हाइट होगी, मैक्सिमम हाइट की मैं बात कर रहा हूँ, या तो प्लिंथ बीम के इक्वल होगा, फिर भी दोस्तों आपका कुछ ना कुछ ऊपर वाला पार्ट खाली रह जाएगा। प्लिंथ बीम से हमेशा दोस्तों इसका जो हाइट है वो नीचे रहेगा इस तरीके से, ताकि यहाँ से आने वाला जो पानी है वो स्लोप लेता हुआ दोस्तों septic tank में आए। फर्स्ट फ्लोर के लिए कोई दिक्कत नहीं है, आराम से दोस्तों वो पानी आराम से यहाँ पे आ सकते हैं। ये चीज़ है, ये गलती थी, लेवल मैच नहीं कर पाया दोस्तों मिस्त्री और जो भी ठेकेदार थे, यहाँ पे गलती आ गई है, तो इस चीज़ का आप ध्यान देंगे। और दोस्तों ये नॉर्मल सा septic tank देखने में भी लगता है दोस्तों, लेकिन इसको जब बनवाने जाएंगे दोस्तों तीस से पैंतीस हज़ार का तो मात्र इसमें ईंटा लग जाता है, ठीक है। अब इससे अंदाज़ा आप लगा सकते हैं septic tank banwane में भी दोस्तों लाखों रुपए खर्च करने पड़ते हैं। हमारा एक वीडियो है जिसमें हमने बताया है कि septic tank banwane में ईंट कितना लगता है, सीमेंट कितना लगता है, साथ साथ दोस्तों सैंड यानी कि बालू कितना लगता है, लेबर कॉस्ट कितना लगता है, इसकी खुदाई करवाने में क्या लेबर कॉस्ट जाती है, ढलाई किस तरीके से करवाना चाहिए, कितना मोटा करवाना चाहिए, कौन से सरिया देनी चाहिए, पूरी जानकारी आपको civil engineering support वाले वीडियो में मिल जाएगी। आप हमारे चैनल को दोस्तों एक बार स्क्रॉल कीजिए, तब आपको जानकारी मिलेगी दोस्तों कि कौन-कौन से टॉपिक हमारे चैनल पे ऑलरेडी दोस्तों मैक्सिमम टॉपिक जो है वो कवर हो गए हैं। तो फिर मिलता हूँ, इजाज़त दीजिए, नमस्कार, धन्यवाद। इस तरीके की गलती से आपको बचना है इसलिए मैं वीडियो डाल रहा हूँ। धन्यवाद।